Classroom में टीचर मुकेश स्टूडेंट्स को पढ़ा रहे थे, तभी क्लासरूम में बदबू फैल जाती है। क्लास में बैठी सभी लड़कियाँ बदबू से परेशान हो जाती हैं। अरे पूनम, क्लासरूम में ये बदबू कहाँ से आ रही है? ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने क्लास में ही सुसु पोटी कर दी हो। हाँ यार, कहीं ऐसा तो नहीं कि ये बदबू टॉयलेट की तरफ़ से आ रही हो। हो सकता है सफ़ाई वाले ने टॉयलेट की सफ़ाई नहीं की हो। हमें इस सफ़ाई वाले की शिकायत ना प्रिंसिपल मैडम से करनी पड़ेगी, वरना ऐसे तो क्लास में बैठना ही दूभर हो जाएगा। पढ़ाई कैसे होगी? क्लास खत्म होने के बाद तीनों लड़कियाँ इस बात की शिकायत करने प्रिंसिपल मैडम के पास जाती हैं। उनकी शिकायत सुनकर प्रिंसिपल सफ़ाई कर्मचारी पप्पू को बुलाती हैं। क्या बात है पप्पू, तुम आजकल टॉयलेट की सफ़ाई नहीं कर रहे हो? क्लासरूम में बदबू फैल रही है, लड़कियाँ पढ़ाई नहीं कर पा रही हैं। हमें स्कूल में साफ़ सफ़ाई का खास ख्याल रखना होगा। अगली बार से मुझे तुम्हारी शिकायत मिली ना तो तुम्हारी सैलरी काट ली जाएगी। पप्पू हाथ जोड़ते हुए प्रिंसिपल से बोला,
मैडम, मैं तो रोज सफ़ाई करता हूँ, आप चाहे तो चलकर देख लें। उल्टा मैं आपसे शिकायत करने वाला था मैडम।
कैसी शिकायत?
न जाने जेंट्स टॉयलेट में रोज diaper कौन फेंक जाता है। स्कूल में तो कोई बच्चा भी नहीं है। उस diaper में सूसू पार्टी लगी होती है। मुझे सफ़ाई करने में उल्टी आ जाती है मैडम।
हम्म ठीक है, चलो मुझे दिखाओ कहाँ पर है diaper. पप्पू प्रिंसिपल मैडम को जेंट्स टॉयलेट में ले जाता है। प्रिंसिपल के पीछे पीछे सभी लड़कियाँ भी वहाँ आ जाती हैं। प्रिंसिपल और सभी लड़कियों ने वहाँ जाकर देखा तो सच में डस्टबिन में यूज्ड diaper फेंका हुआ था, जिसमें सुसु पॉटी भी लगा हुआ था। ओ माय गॉड, हमारे स्कूल में diaper कौन पहनता है?
न जाने कौन पहनता है मैडम जी, लेकिन ये diaper रोज यहाँ फेंका रहता है।
पप्पू, तुम इस बात का पता लगाओ और जैसे ही पता चले मुझे आकर बताओ।
ठीक है मैडम जी।
सभी लड़कियाँ अपने क्लासरूम में चली जाती हैं। प्रिंसिपल मैडम भी अपने केबिन की तरफ़ जाने लगती हैं। तभी उनके बगल से कक्षा सात के क्लास टीचर मुकेश गुजरते हैं। मुकेश के बगल से गुजरते ही प्रिंसिपल मैडम को बहुत गंदी बदबू आई। ये सुसु पॉटी की बदबू मुकेश के पास से क्यों आ रही है? पता नहीं क्या बात है, मुझे पता लगाना ही होगा। प्रिंसिपल अपने केबिन में चली जाती हैं। सभी लड़कियाँ अपने क्लासरूम में बैठकर क्लास टीचर का इंतज़ार कर रही थी। तभी उनके क्लास टीचर मुकेश क्लास के अंदर आए। मुकेश के क्लास के अंदर आते ही, आरती सुन, क्या है पूनम? मुकेश सर की पैंट को देख कितना फूला हुआ है। ऐसा लग रहा है जैसे उन्होंने diaper पहन रखा हो। आरती मुकेश टीचर के पैंट की तरफ़ गौर से देखती है। हाँ यार, तू सच कह रही है। जयती उन दोनों के बगल में बैठी थी और उनकी बातें सुन रही थी। हम्म पूनम ठीक कह रही है। ज़रूर वो diaper वाला टीचर मुकेश सर ही हैं। ये रोज diaper पहनकर स्कूल आते हैं और diaper में ही सुसु पॉटी करते हैं। इसीलिए क्लासरूम में इतनी बदबू आती है। दूसरे दिन से मुकेश सर के क्लासरूम में आते ही लड़कियाँ उनका मज़ाक उड़ाने लगी। लड़कियों ने उनका नाम diaper वाले टीचर रख दिया।
अरे, diaper वाले टीचर आ गए। अरे, हमने तो बच्चों को diaper पहनते देखा था। ये तो दुनिया के पहले ऐसे class teacher हैं जो क्लासरूम में diaper पहनकर आते हैं। इनका बचपना अभी तक नहीं गया। <laughs> सभी लड़कियाँ ज़ोर ज़ोर से हंसने लगती हैं। लड़कियों को अपने बारे में इस तरह की बातें करते देखकर मुकेश सर बहुत शर्मिंदा हो गए। उन्होंने अपनी गलती छिपाने के लिए लड़कियों को सजा के तौर पर बेंच पर खड़ा कर दिया और उन्हें डांटते हुए बोले,
तुम लोगों को अपने ही class teacher का मज़ाक उड़ाते हुए शर्म आनी चाहिए। क्या मैंने तुम लोगों को यही संस्कार दिए हैं? अब तुम सब सारा दिन बेंच पर खड़ी रहो।
बेचारी लड़कियाँ सारा दिन बेंच पर खड़ी रहीं, स्कूल की छुट्टी होने के बाद। यार, ये मुकेश सर तो बड़े खराब है। एक तो चोरी ऊपर से सीना चोरी, खुद क्लासरूम में diaper पहनकर आते हैं, diaper में सुसु पोटी करते हैं। उल्टा हमें ही सारा दिन बेंच पर खड़े होने की सजा सुना दी। उनकी इस हरकत से हमें कितनी परेशानी हो रही है, ये बात उन्हें कौन बताएगा? हमें ना कुछ करना ही होगा। हमें ये बात प्रिंसिपल मैडम को बतानी होगी। प्रिंसिपल मैडम ही इसका उपाय ढूंढेंगी। लेकिन प्रिंसिपल मैडम हमारी बात पर विश्वास कैसे करेंगी? अगर उन्होंने हमारी बात नहीं मानी तो? उन्हें ये बात बताने से पहले हमें इस बात का सबूत इकट्ठा करना होगा कि मुकेश सर ही diaper वाले टीचर हैं। हम ऐसे ही किसी पर आरोप नहीं लगा सकते। हम्म तो ठीक है। क्लास खत्म होने के बाद हम सब पप्पू के पास चलेंगे। जयती और पूनम दोनों एक साथ बोलती हैं। ठीक है। क्लास खत्म होने के बाद तीनों लड़कियाँ सफ़ाई कर्मचारी पप्पू के पास जाती हैं। पप्पू, तुम्हें हमारा एक काम करना होगा।
कैसा काम बिटिया?
हमें शक है कि हमारी class teacher Mukesh sir diaper पहनते हैं। तुम्हें इस बात का पता लगाना होगा। बेचारी लड़कियाँ सारा दिन बेंच पर खड़ी रहीं, स्कूल की छुट्टी होने के बाद। यार, ये मुकेश सर तो बड़े खराब है। एक तो चोरी ऊपर से सीना चोरी, खुद क्लासरूम में diaper पहनकर आते हैं, diaper में सुसु पोटी करते हैं। उल्टा हमें ही सारा दिन बेंच पर खड़े होने की सजा सुना दी। उनकी इस हरकत से हमें कितनी परेशानी हो रही है, ये बात उन्हें कौन बताएगा? हमें ना कुछ करना ही होगा। हमें ये बात प्रिंसिपल मैडम को बतानी होगी। प्रिंसिपल मैडम ही इसका उपाय ढूंढेंगी। लेकिन प्रिंसिपल मैडम हमारी बात पर विश्वास कैसे करेंगी? अगर उन्होंने हमारी बात नहीं मानी तो उन्हें ये बात बताने से पहले हमें इस बात का सबूत इकट्ठा करना होगा कि मुकेश सर ही diaper वाले टीचर हैं। हम ऐसे ही किसी पर आरोप नहीं लगा सकते। हम्म तो ठीक है। क्लास खत्म होने के बाद हम सब पप्पू के पास चलेंगे। जयती और पूनम दोनों एक साथ बोलती हैं। ठीक है। क्लास खत्म होने के बाद तीनों लड़कियाँ सफ़ाई कर्मचारी पप्पू के पास जाती हैं। पप्पू, तुम्हें हमारा एक काम करना होगा।
कैसा काम बिटिया?
हमें शक है कि हमारी class teacher Mukesh sir diaper पहनते हैं। तुम्हें इस बात का पता लगाना होगा।
लेकिन मैं इस बात का पता कैसे लगाऊँगा?
तुम्हें मुकेश सर पर नज़र रखनी होगी। जब भी वो bathroom आए तो तुम्हें छिपकर उन्हें देखना होगा और जब वो diaper डस्टबिन में फेंक रहे होंगे तब तुम्हें उनकी वीडियो बनानी होगी।
लेकिन मेरे पास तो मोबाइल फ़ोन है ही नहीं, मैं वीडियो कैसे बनाऊँगा?
कोई बात नहीं, तुम मेरा फ़ोन रख लो और इसी फ़ोन से वीडियो बनाना।
लेकिन मुझे वीडियो बनाना भी नहीं आता है।
वीडियो बनाना मैं तुम्हें सिखाऊँगी।
जयती पप्पू को अपना मोबाइल फ़ोन देती है और उसे वीडियो बनाना सिखाती है। उसके बाद सभी लड़कियाँ क्लासरूम में चली जाती हैं। मुझे तो मुकेश सर पर ही शक है। हाँ यार, उनके क्लास में आते ही बदबू फैल जाती है। उधर पप्पू अब जेंट्स टॉयलेट के बाहर हर वक्त खड़ा रहता और मुकेश सर पर नज़र रखने लगा।
मुकेश सर इधर ही आ रहे हैं, मुझे आज इनकी वीडियो बनानी ही होगी हाँ।
पप्पू टॉयलेट के बाहर खड़ा था और मुकेश सर फुर्ती से टॉयलेट के अंदर चले जाते हैं। पप्पू टॉयलेट के बाहर से उन्हें छिप कर देख रहा था। उस दिन सचमुच पप्पू ने मुकेश सर को अपना यूज्ड diaper डस्टबिन में फेंकते हुए देख लिया। पप्पू ने मुकेश सर का diaper डस्टबिन में फेंकते हुए वीडियो बना लिया। उसके बाद जब स्कूल की छुट्टी हो गई, तब पप्पू, पूनम, आरती और जयती के पास गए और बोला,
बिटिया, तुम लोग ठीक कह रहे थे, मुकेश सर diaper पहनकर स्कूल आते हैं।
क्या आपने उन्हें diaper फेंकते हुए देखा?
हाँ सिर्फ़ देखा ही नहीं, मैंने वीडियो भी बना लिया है हाँ।
पप्पू उन लड़कियों को वो वीडियो दिखाता है जिसमें मुकेश सर डस्टबिन में अपना यूज़ diaper फेंक रहे थे। हम्म हमारा शक सही निकला। अब हमें ये सबूत कल प्रिंसिपल मैडम को दिखाना होगा। हाँ हाँ हम ऐसा ही करेंगे। रोज रोज हमें कितनी बदबू बर्दाश्त करनी पड़ती है। लेकिन उससे पहले हमें मुकेश सर को रियलाइज़ करवाना होगा कि वो कितना गलत कर रहे हैं। विद्या के मंदिर में गंदगी फैला रहे हैं। दूसरे दिन तीनों लड़कियाँ स्कूल आई और क्लासरूम में जाकर बैठ गई। कुछ देर के बाद मुकेश सर क्लास में आए। उन्हें देखकर तीनों लड़कियाँ आपस में खुसुर फुसुर करने लगी।
पूनम, आरती और जयती, तुम तीनों आपस में क्या बातें कर रही हो? तुम लोगों का पढ़ने में मन नहीं लगता है?
सर, हमारा पढ़ने में तो बहुत मन लगता है, लेकिन जैसे ही आप क्लासरूम के अंदर आते हैं ना ना जाने कहाँ से बदबू का झोंका आता है और हमारा ध्यान भटक जाता है।
क्या कहना चाहती हो तुम? मेरे आने से बदबू आती है।
हाँ सर, बहुत गंदी बदबू आती है और ये बदबू पूरी क्लास महसूस करती है। क्यों लड़कियों, मैं ठीक कह रही हूँ ना? हाँ हाँ।
तुम लोग कितनी बदतमीज हो। अपने टीचर के साथ ऐसा व्यवहार करना तुम्हें शोभा देता है।
और आप जो कर रहे हैं, वो एक टीचर को करना शोभा देता है क्या?
मैं क्या कर रहा हूँ? मैंने ऐसा क्या कर दिया है?
वो तो आपको प्रिंसिपल मैडम बताएँगी। तभी सभी लड़कियाँ प्रिंसिपल मैडम से मिलने उनके कमरे में पहुँची। क्या बात है? जयती आरती पूनम, तुम सब लड़कियाँ आज पढ़ाई छोड़कर यहाँ कैसे? मैडम, हमें पता चल गया है कि हमारी क्लास में गंदी बदबू कहाँ से आती है और diaper पहनकर स्कूल कौन आता है। कौन है वो? मुकेश सर। अपने क्लास टीचर पर इतना गंदा आरोप लगाने से पहले कुछ सोच लो। अगर ये आरोप गलत निकले तो तुम लोगों को स्कूल से निकाला जा सकता है। मैडम, हम ये आरोप यूँ ही नहीं लगा रहे हैं। हमारे पास इस बात का पक्का सबूत है। कैसा सबूत? जयती प्रिंसिपल मैडम को वो वीडियो दिखाती है जिसमें मुकेश सर डस्टबिन में अपना यूज्ड diaper फेंकते हुए कैमरे में कैद हो गए थे। ओह तो ये बात है। ठीक है, तुम लोग जाओ, मैं देखती हूँ। सभी लड़कियाँ क्लासरूम में चली गईं। उसके बाद प्रिंसिपल मैडम ने मुकेश सर को अपने केबिन में बुलाया।
यस मैडम, आपने मुझे बुलाया?
हाँ अंदर आइए मुकेश जी।
जी मैडम।
मुकेश सर कुर्सी पर बैठने वाले थे कि प्रिंसिपल मैडम ने उन्हें खड़ा रहने के लिए कहा।
नहीं नहीं, आप खड़े रहिए। मुकेश सर को बहुत बेइज्जती महसूस हुई, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं कहा। मुकेश जी, आप स्कूल में diaper पहनकर आते हैं और उसी में सुसु पॉटी करते हैं। इस गंदी हरकत के लिए आपको एक सप्ताह के लिए सस्पेंड किया जाता है।
नहीं मैडम, ये झूठ है। मैं मैं diaper नहीं पहनता हूँ।
अच्छा तो ये क्या है? प्रिंसिपल मैडम ने टीचर मुकेश को डस्टबिन में यूज़ diaper फेंकते हुए उनका वीडियो दिखाया। वीडियो देखते ही टीचर मुकेश के तो होश ही उड़ गए।
मुझे माफ़ कर दीजिए मैडम, दरअसल मेरा पेट हमेशा खराब रहता है। मुझे बार बार टॉयलेट जाना पड़ता था, इसलिए मैंने diaper पहनना शुरू कर दिया था।
आपको पता है आपकी इस हरकत से स्कूल के स्टूडेंट्स पर क्या असर पड़ेगा? हम बच्चों को स्वच्छ रहना क्या इसी तरह से सिखाएँगे?
सॉरी मैडम, आगे से ऐसा नहीं होगा।
आप एक सप्ताह की छुट्टी लीजिए और किसी अच्छे डॉक्टर से अपने पेट का इलाज कराइए, नहीं तो हमें जबरन आपको सस्पेंड करना पड़ेगा।
ठीक है मैडम।
टीचर मुकेश ने एक सप्ताह की छुट्टी ली और डॉक्टर के पास जाकर अपना इलाज करवाया। एक सप्ताह के बाद जब टीचर मुकेश स्कूल आए, क्लासरूम में आते ही उन्होंने सभी बच्चों को कहा।
बच्चों, मेरी वजह से तुम लोगों को बहुत परेशानी हुई है। हो सके तो मुझे माफ़ कर देना। मैंने अपने पेट का इलाज करा लिया है और अब मैं कभी भी diaper पहनकर स्कूल नहीं आऊँगा।
मुकेश ने प्रिंसिपल मैडम और सफ़ाई कर्मचारी पप्पू से भी अपनी गलती की माफ़ी मांगी। ये किस लड़की को इस घर की बहू बनाकर लाया है रमेश?
क्यों माँ? मधु में बुरी बात क्या है?
आधी गंजी है वो, सर पर बाल ही नहीं है। रमेश और मधु की लव मैरिज है, लेकिन बिमला को मधु बिल्कुल पसंद नहीं है, क्योंकि मधु काली है और उसके सर पर ज़्यादा बाल नहीं है। रमेश और मधु की मुलाकात कॉलेज में हुई थी। मधु के अच्छे स्वभाव की वजह से रमेश उससे प्यार कर बैठा और एक दिन मधु ने रमेश से कहा, रमेश, मैं बदसूरत हूँ, मुझे तुम्हारी माँ बहू के रूप में स्वीकार करेंगी क्या?
मुझे नहीं पता मधु, कॉलेज खत्म होते ही हम दोनों शादी कर लेंगे, उसके बाद घर जाएँगे।
दोनों ने वही किया और दोनों को एक साथ देखकर बिमला चौंक गई। उसने मधु को बहुत उल्टा सीधा कहा और उसके बाद से ही मधु पर अत्याचार शुरू कर दिया। मधु चुपचाप काम करती रही। बिमला की सहेलियाँ मधु के खिलाफ बिमला के कान भरने लगी। क्या रे बिमला, कैसी पसंद है तेरे बेटे की? मेरे बेटे को देख कितनी सुंदर बहू लाया है। हाँ बिमला, रमेश दिखने में तो इतना सुंदर है और शादी कर ली उस गंजी भूतनी से। ये सब सुनकर बिमला बहुत दुखी हो गई। वो मधु को खरी खोटी सुनाने लगी। ए मधु की बच्ची, मेरे बेटे को क्यों फंसाए रे तूने? हाँ? मैंने कुछ नहीं किया माँ जी, हम दोनों बस एक दूसरे से प्यार कर बैठे। तेरे प्यार के चक्कर में मेरा बेटा बर्बाद हो गया ना, तेरे सर पर तो बाल तक नहीं है। इसमें मैं क्या करूँ माँ जी, मेरे सर पर बचपन से ही बाल कम है, ये भगवान का दिया हुआ है। तुझ में ही कोई खोट होगी, इसीलिए तो भगवान ने तुझे बाल नहीं दिए।
मधु दुखी होकर रोने लगी। शाम को रमेश ऑफ़िस से लौटा और मधु को रोते हुए देखकर बोला,
मत रो मधु, तुम्हें पता तो है कि माँ कैसी है। वो सब छोड़ो, मैं कल ऑफ़िस के काम से बाहर जा रहा हूँ। जरा मेरा बैग पैक कर दो।
मधु ने रमेश का बैग पैक कर दिया, लेकिन अगले दिन जो हुआ उसके बारे में किसी ने सपने में भी नहीं सोचा था। रमेश गाड़ी में बैठकर जा रहा था। इतने में सामने से आ रही एक बस ने रमेश की गाड़ी को धक्का मार दिया। एक्सीडेंट इतना भयानक था कि वहीं पर रमेश का देहांत हो गया। नहीं, ये नहीं हो सकता। मेरा रमेश नहीं मर सकता। नहीं। मधु रोने लगी। उसे आइडिया भी नहीं था कि उसका सुहाग इतनी जल्दी उसे छोड़कर जाने वाला है। बिमला ने सारा इल्ज़ाम मधु पर डाल दिया। तू है अपशकुनी, तेरी वजह से मेरा बेटा मरा है। गंजी औरतें होती ही अपशकुनी है। भगवान ने ऐसी ही लड़कियों को लंबे बाल नहीं दिए। तू गंजी है, आज से इस घर में तेरी कोई जगह नहीं है। भाग जा यहाँ से। बिमला ने मधु को भगा दिया। मधु रोते हुए इधर उधर भटकने लगी। उसने देखा कि रास्ते पर एक बच्चा खड़ा है और दूसरी ओर से एक गाड़ी आ रही है। मधु दौड़ कर गई और उस बच्चे को गोद में उठा लिया। वो बच्चा बच गया, लेकिन वो ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। उसकी माँ वहाँ आई और बच्चे को छीनकर मधु को ही उल्टा सीधा कहने लगी। मेरे बेटे को हाथ कैसे लगाया हाँ? तुम जैसी बिना बालों की भूतनी को देखकर मेरा बेटा रो रहा है, वो डर गया है, भागो यहाँ से। लंबे बाल ना होने की वजह से मधु को कितना कुछ सुनना पड़ा। मधु रोते हुए फुटपाथ पर बैठ गई। मुझसे कोई प्यार नहीं करता, बस मेरे लंबे बाल नहीं है, यही मेरी गलती है। मधु फुटपाथ पर सो गई। रात हो गई और वहाँ एक पुलिस वाला आया।
ए पागल औरत, यहाँ नहीं सो सकती है तू।
क्यों सर?
क्योंकि यहाँ सोना मना है। हाँ लेकिन सोने के लिए मुझे पैसे देने होंगे।
पैसे? अब लेकिन मेरे पास तो पैसे नहीं है।
तो फिर भाग यहाँ से।
पुलिस ने डंडे मार मार कर मधु को भगा दिया। मधु पूरी रात रास्ते पर भटकती रही और अचानक से उसका पेट दर्द करने लगा। आह, लगता है शौच करना पड़ेगा, लेकिन यहाँ कहाँ करूँ? यहाँ तो कोई शौचालय ही नहीं है। बहुत ढूँढने के बाद मधु झाड़ियों के पीछे शौच करने गई। काम खत्म करके वो धोने के लिए एक तालाब के पास गई तो उसने देखा कि एक बच्ची तालाब के पानी में डूब रही है। बचाओ बचाओ, <laughs> मुझे बचाओ। अरे, वो लड़की तो मुसीबत में है, मुझे उसकी मदद करनी होगी। मधु को तैरना नहीं आता था, लेकिन फिर भी मधु तालाब में कूद गई और उस बच्ची को पकड़कर किनारे तक ले आई। जाओ बच्ची, चली जाओ यहाँ से। लेकिन वो खुद डूबने लगी। नहीं जाऊँगी, मुझे बचाने के चक्कर में आप पानी में डूब रही हो। मेरा बचना और मरना एक ही बात है बेटी। ये कहते हुए मधु डूब गई, लेकिन उसी वक्त उसके साथ कुछ हुआ। वो अपने आप पानी में तैरने लगी। अरे, ये ये क्या हो रहा है? मैं तैर कैसे रही हूँ? मुझे तो तैरना नहीं आता। अचानक से मधु के बहुत लंबे घने बाल भी हो गए। मधु किनारे पर आई तो वो बच्ची हंसने लगी। <laughs> देखा मेरा कमाल। कौन हो तुम? मैं कौन हूँ? तो ये देखो।
वो बच्ची देवी में बदल गई। मैं इस तालाब की देवी हूँ, ये जादुई तालाब है। मैं तुम्हारी परीक्षा ले रही थी, तुम्हारा दिल साफ़ है, इसीलिए तुमने मुझे बचाने के चक्कर में अपनी जान दांव पर लगा दी। और इसी वजह से तुम्हारा सपना भी पूरा हुआ। तुम चाहती थी तुम्हारे घने लंबे बाल हो, वो हो गए। ये बाल लंबे और घने होने के साथ साथ बहुत शक्तिशाली भी है। इससे तुम जो चाहो खींच सकती हो। अपने बाल को जितना लंबा चाहे कर सकती हो। धन्यवाद देवी। देवी अदृश्य हो गई। सुबह होने को चली थी। रास्ते पर लोग मॉर्निंग वॉक पर निकले थे। इतने में मधु वहाँ आई और लोगों के मुँह खुले के खुले रह गए।
अरे बाप रे, इतनी सुंदर कोई कैसे हो सकती है?
इतने लंबे बाल, वाह, क्या बात है।
एक आदमी ने तो मधु को शादी का प्रस्ताव भी दे दिया।
अजी, क्या आप मुझसे शादी करेंगी?
नहीं, मैं सिर्फ़ एक ही आदमी से प्यार करती हूँ, लेकिन वो अब इस दुनिया में नहीं है। अब मेरे पास रहने की जगह भी नहीं है, पैसे भी नहीं है।
कोई बात नहीं, मैं आपके रहने खाने का इंतज़ाम कर सकता हूँ। मैं एक फ़ैशन डिज़ाइनर हूँ। आप मेरे फ़ैशन शो में भाग ले सकती हैं। इसके बदले बहुत सारे पैसे भी मिलते हैं।
मधु राज़ी हो गई। फ़ैशन की दुनिया में मधु ने बहुत जल्दी नाम कमा लिया, क्योंकि इतने लंबे बाल और किसी के नहीं थे। लेकिन मधु का मन रमेश के पास ही था। वो रमेश से बहुत प्यार करती थी। उधर बिमला की हालत बद से बदतर हो रही थी। उसे खाने को नहीं मिलता था। खाने के लिए वो अपनी सहेलियों से मदद मांगने लगी, लेकिन सभी ने मुँह फेर लिया। बिमला ने कहा अच्छा मैं तुम लोगों को अपना समझती थी, लेकिन तुम लोगों ने बुरे वक्त पर मेरा साथ छोड़ दिया। बिमला घर छोड़कर बाहर रास्ते पर भीख मांगने लगी। भगवान के नाम पर कुछ दे दो, मैं बहुत भूखी हूँ। इस तरह दिन बीतने लगा और एक दिन बिमला पानी पीने के लिए एक कुएँ के पास गई और पैर फिसल कर वो कुएँ के अंदर गिर गई। कुआँ गहरा था, इसीलिए बिमला मदद की भीख मांगने लगी। बचाओ बचाओ, मुझे कोई बचाओ। और उसी वक्त मधु उसी रास्ते से अपनी गाड़ी में बैठकर कहीं जा रही थी। अरे, अब ये आवाज़ तो जानी पहचानी है। मधु गाड़ी से उतरी और कुएँ के पास गई। अरे, माँ जी, आप आप अंदर कैसे गिर गई? मुझे बचा लो बहू, मुझे बचाओ। मधु ने अपना बाल कुएँ के अंदर फेंक दिया और बिमला ने बाल पकड़ लिया। मधु अपने बालों की मदद से खींचकर बिमला को बाहर ले आई। बिमला रो पड़ी। मुझे माफ़ कर दो बहू, मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया। आज तुम्हारे पास सब कुछ है, लेकिन मेरे पास कुछ नहीं है। आपके पास मैं हूँ माँ जी। माँ जी नहीं, सिर्फ़ माँ बोलो, आज से तुम मेरी बहू नहीं, बेटी हो, बेटी। माँ, दोनों ने एक दूसरे को गले लगा लिया और उसके बाद से दोनों एक दूसरे के साथ एक दूसरे का सहारा बनकर रहने लगे।